हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर indian recipe. आज फिर लेकर आई हूँ मैं आपके लिए एक चटपटा और अमेजिंग सा टेस्टी सा नाश्ता। बच्चों के टिफ़िन में बना कर दें, चाहे खुद खाएं। तो वीडियो में बने रहें। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। आज का नाश्ता हम बनाएंगे बेसन से। यहाँ पर मैंने एक कटोरी बेसन ले लिया है। इसमें मैं डाल दूंगी एक चम्मच बारीक वाली सूजी। इससे हमारा नाश्ता जो है बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनेगा। अब मैं इसमें डाल दूंगी एक ग्रेट किया हुआ आलू, कच्चा ही आलू है। इसमें मैं डाल दूंगी बारीक कटी हुई प्याज और लाल मिर्च, सूखी हुई लाल मिर्च होती है ना, उसको मैंने ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि आमचूर पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, नमक, चाट मसाला, जीरा, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा साबुत कुटा हुआ धनिया और कसूरी मेथी। आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं। मसाले डालने के बाद अब हम इन सबको कर देंगे मिक्स। अच्छी तरह से हमें इसे मिक्स कर देना है। पानी एकदम से पहले हमें इसमें नहीं डालना है, क्योंकि हमें इसे बिल्कुल घोल नहीं बनाना है। इसका हम आटा बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप में थोड़ा सा पानी ले लिया है और इस तरह से पानी का छींटा डालकर थोड़ा सा हम इसका डो बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर देखिए गाइस, इसका जो डो है वो मैंने लगा लिया है। अब मैं इस पर डालूंगी थोड़ा सा रिफाइंड तेल और थोड़ा सा हम इसे हाथों में भी लगा लेंगे ताकि जो बेसन है वो हमारे हाथों में चिपके ना। बेसन के डो को इस तरह से रखना है, आटे से थोड़ा सा सॉफ्ट रखना है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं ना ही ज़्यादा हार्ड रखना है। यहाँ पर देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से मसल लिया है। हमारा जो डो है वो बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, न्यू है तो, और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। यहाँ पर देखिए मैंने एक प्लेट में डो को रख दिया है। अब हम इसका नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। इस तरह से हम इसकी छोटी छोटी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से हम आलू की टिक्कियाँ बनाते हैं, उसी तरह से इसे बस बनाना है, बस इसे थोड़ा सा छोटा रखना है। और इस तरह से हम बाकी टिक्कियाँ भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है इस तरह से बना हुआ नाश्ता। अभी हम इन सबको पहले बना लेते हैं। यहाँ पर देखिए गाइस, सारा नाश्ता जो है वो मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। अभी चलते हैं इन्हें फ्राई करने के लिए। यहाँ पर तेल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल जो है वो गर्म हो चुका है। अभी हम गैस का फ्लेम जो है वो हम लो कर देंगे। पहले हम तेल को चेक कर लेते हैं इस तरह से। अब ये देखिए मैंने थोड़ा सा बेसन डालकर देख लिया, ये काफ़ी रेड हो चुकी है। हमारा तेल जो है वो तैयार है। अभी गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है। तेल जो है वो काफ़ी गर्म है। इसमें हम बेसन की जो टिक्कियाँ हमने बनाकर रखी थी उसको हम डाल देंगे।
एक एक करके हम सारी डाल देते हैं और इन्हें हम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छी तरह से सिक जाएं। थोड़ा सा हम इन्हें पकने देते हैं, उसके बाद में हम इनकी साइड्स को चेंज कर देंगे। इसी तरह से हम लो फ्लेम पर इन्हें पकाएंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाएं। बीच बीच में हम इनकी साइड्स को चेंज करते रहेंगे। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है, इन्हें बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है। पाँच मिनट में नाश्ता हमारा जो बनकर है वो तैयार हो जाता है। अभी हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए गाइस, मैंने इनको फ्राई कर लिया, इनमें अच्छा सा कलर आ चुका है। अभी हम इसे निकाल लेते हैं, उसके बाद में हम इन्हें सॉस के साथ सर्व करेंगे। यहाँ पर देखिए हमारा नाश्ता जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। लग रहा है ना एकदम टेस्टी सा। अभी मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये अंदर से भी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। एक बार इस रेसिपी को मेरे कहने पर ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। इसे आप चटनी के साथ खाएँ, सॉस के साथ खाएँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय गाइस, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।